उत्तर प्रदेश पंचाय चुनाओं को लेकर जो लगातार सरगर्मी बनी हुई है जिस तरह से माहौल बन गया है लोगों में इस्थिरता नहीं आपा रही है उसी सब दूर करने के लिए क्योंकि जो ग्राम प्रधान पंचायत के लोगों ने डीपी आरो जिला इस्तर पर अपनी आपत्यां दाखिल की थी अपजेक्शन दाखिल के तो उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही है उन पर कहीं ध्यान नहीं दिया जा रहा है कुछ लोगों ने ऑनलाइन जारी की थी उनका कोई रप्लाई नहीं आ रहा है कोई जवाब नहीं आ जारी कर दिया गया उत्तपदे सरकार द्वारा ग्राम पंचाय चुनाओं को लेकर नोटिफिकेशन जारी हो गया आचार सहीता लग गई आगे का प्रोसेस हो गया यह दप कि यह सारी दिन छुट्टियों के थे यह बहुत बड़ी बिडंबना है कि यह जब अधिसूचना जा हैं अपने चीज़ें अब जक्षन दे रहे हैं और इस बारे में अब हम पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि सभी चीज़ें डाकुमेंट उनके अलक्षन आई कार्ड आधार कार्ड पैन कार्ड और आपत्तियों को सभी को लेकर जितने भी आचिका करता होंगे उत्तर प्रेश पंचाय चुनाओं से सम्मद्धित उनके बारे में जो अधिसूचना हुई आचार से इतालोगी इनको चैलेंज करने के लिए मान ये सरवोच चिनाले में शीगरी हमें की याचिका लगाने जा रहे हैं जिससे निश्चित और पर समय बहुत कम है लेकिन इन्दा इंट्रेस दिये हैं उनकी सुनवाई हो सके उन पर आगे चीज़ हो सके शांती माहौल बना सके है शांती ना फैले ये अति आवशक और महत्तुपूर्ण इसलिए भी हो जाता है क्योंकि हमारी लोकतांत्रिक पद्दति है उसमें ग्राम प्रधान सरपंच पंचायत ब्लाक प्रमुक ये सबसे मजबूत इकाई है उसके द्वारा ही देश की सबसे बड़ी पंचायत संसत और राज्यसभा के लिए रास्त दे जाते हैं और उन पर अगर ऐसा होगा उन पर देखें सबसे निचले इस तरह परी लोग इस तरह से प्रफावित हो रहे हैं उनकी सुनवाई नहीं ह देडली